हेलो एवरीवन, सो आज हम इंग्लिश फर्स्ट फ्लाइट का chapter number 3 Two stories About flying का जो फर्स्ट पार्ट है आपका his first flight, उसको डिस्कस करने वाले। ओके, सो एनसीईआरटी का जो लाइन बाय लाइन है उसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन करेंगे, सो that friends आपको ये चैप्टर पूरा बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाए, because अभी आपके पास टाइम बहुत ही कम बचा हुआ है। सो I want कि ये चैप्टर आपको एक बार में ही बहुत अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि एग्जाम्स में अगर कोई क्वेश्चन आए फिर आप उसको ईजिली डन कर सको। ठीक है, तो तैयार हो जाए बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर पढ़ने के लिए। सो स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का अपना studyselect यूट्यूब चैनल पे। My name is Anshika and और फ्रेंड्स अगर आप सभी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, because friends I need your support. Please इस वीडियो को शेयर करना अपने सारे दोस्तों के साथ और एक लाइक कर देना। स्टार्ट करते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है आपका his first flight. सो इसका राइटर क्या है, लियाम ओ फ्लर्टी। सो जो आपका इस राइटर होता है चैप्टर्स का, वो आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखना है। ठीक है, स्टोरी क्या है वो देखते हैं। फर्स्ट फ्लाइट है तो मतलब कुछ फ्लाइट से ही रिलेटेड होगा आपका स्टोरी, कुछ उड़ने से ही रिलेटेड होगा। ठीक है, his first flight. The young seagull was alone on his ledge. His two brother and sister had already flown away the day before. So यहाँ पे फर्स्ट थिंग ये सीगल क्या होता है, एक सी बर्ड है। सी बर्ड मतलब समुद्र के पास जो आसपास जो बर्ड पाया जाता है, पक्षी पाया जाता है, उसे सीगल कहते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे पिक्चर में भी आप देख पा रहे हो, यही आपका सीगल है। ठीक है, सो स्टोरी में क्या बोल रहा है वो देखते हैं। तो यहाँ पे एक यंग सीगल है, इसको अपने लेज पे अकेला छोड़ दिया जाता है। लेज का मतलब यहाँ पे क्लिफ होगा, ठीक है, पहाड़, पहाड़ का चोटी, ठीक है, तो वहां पे उसको अकेला छोड़ दिया जाता है। ठीक है, क्यों छोड़ दिया जाता है वो आगे स्टोरी में बताया हुआ है। ठीक है, उसके दो भाई और एक बहन है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस आपके कहीं से भी अराइज हो सकते हैं। सीगल के दो भाई और एक बहन है। ठीक है, had already flown away the day before, तो उसके दो भाई और एक बहन है जो उससे एक दिन पहले ही उड़ना सीख चुके हैं और वो उड़ चुके हैं। ठीक है, He had been afraid to fly with them. Somehow he somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wing, he became afraid. The great expanse of the sea stretched down beneath, and it was such a long way, miles down. So यहाँ पे क्या बोल रहा है आगे कि वो जो आपका सीगल है वो उसको उड़ने से डर लगता था, बट किसी तरह से अगर वो कोशिश करता है लेज के क्लिफ के किनारे पर अगर वो जाता है किसी तरह से और वो अपने पंख फड़फड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन वो फिर भी डर जाता है, because वहाँ पे क्लिफ के नीचे बहुत बड़ा बहुत बड़ा समुद्र होता है और उसको डर लगता है क्या पता वो अगर उड़े और उड़ने में नाकामयाब रहे तो वो समुद्र में डूब के मर जाएगा, तो उसको ऐसा डर लगता है। ठीक है, आगे क्या लिखा वो देखो।
He felt certain that his wings never support him, so he bent down his head and ran away back to the little hole under the ledge when he slept at night. So यहाँ पे क्या बोल रहा है, उसको ऐसा लगता है कि जो उसके पंख हैं, जो उसके विंग्स हैं, वो उसका साथ नहीं देंगे, उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, इसलिए बेचारा वो अपना सर झुका के अपना जो होल है, लेज पे जो उसका होल है, वहाँ वो चला जाता है जहाँ पे वो सोया करता था रात में, वापस से उस होल में वो चला जाता है ये सोचकर। किनारे तक तो सीगल जाता है, उड़ने की कोशिश भी करता है, बट वो डर के मारे वापस अपने वहीं होल में वापस चला जाता है। ठीक है, यहाँ तक स्टोरी क्लियर है, आगे कंटिन्यू करते हैं। Okay, even when each of his brother and his sister, whose wings are were, whose wings were far shorter than his own, ran to the brink, flapped their wings and flew away, he failed to muster up courage to take the plunge which appeared to him so desperate. यहाँ तक कि उसके जो भाई है और बहन है, उसके जो पंख हैं उस यंग सीगल से बहुत छोटे हैं, फिर भी वो उड़ना सीख जाते हैं, वो उड़ जाते हैं, लेकिन वो जो बेचारा सीगल है वो उसमें इतना हिम्मत नहीं होता है कि वो उड़ सके। उसको उड़ने से ही डर लगता है, जब वो कोशिश ही नहीं कर पा रहा है तो वो उड़ेगा कैसे। ठीक है, आगे क्या है, His father and mother had come around, calling to him shrilly, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away. So यहाँ पे उसके जो सीगल है, उसके जो मम्मी पापा हैं, वो उसको बुलाते हैं कि आओ इधर। वो दूसरी क्लिफ की तरफ चले जाते हैं, तो वो उसको बुलाते हैं कि तुम भी इधर आओ। बर्ड है ना, तो उसको खुद से ही उड़ के जाना होगा। उस, उसको डराते हैं कि अगर तुम इस तरफ नहीं आए, लेज के इस तरफ नहीं आए, तो तुमको वहां पे अकेले भूखा मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा। इस तरह से अगर उनको डरा रहा है तो उनके मम्मी पापा को लग रहा है कि अगर डर के मारे वो शायद उड़ने का कोशिश करे, बट, बट जो आपका सीगल है वो फिर भी नहीं मानता है, वो वहां पे अकेला ही रह जाता है। उसके मम्मी पापा दूसरी तरफ जो लेज है वहां पे चले जाते हैं। ठीक है, आगे स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं। That was 24 hour ago. Since then nobody had come near to him. चौ-, 24 घंटे पहले की बात है कि उसके पास कोई नहीं आया। ठीक है, उसको भूखा छोड़ दिया गया वहीं पे, उसके पास कोई नहीं आया। The day before all long he had watched his parents flying about his brother, sister and perfecting them to art to fly, teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. तो एक दिन पहले की बात है, वो क्या देखता है वो बता रहा है यहाँ पे। वो देखता है कि जो उसके पेरेंट्स हैं, उसके जो मम्मी पापा हैं, उसके जो भाई बहन है, उसको सिखा रहे हैं कि उड़ना कैसे है, मछली कैसे पकड़ना है, तो वो सब उसको सिखाया जा रहा है, वो सिर्फ देख रहा है। ठीक है, बेसिकली यहाँ पे जो उसके मम्मी पापा हैं उसके भाई बहन को यहाँ पे ट्रेनिंग दे रहे हैं। ठीक है, कि अब अपना लाइफ को वो कैसे जी सकता है, आगे कैसे उस मछली पकड़ के खा सकता है, उसको ट्रेनिंग मिल रहा है यहाँ पे। आगे क्या है, He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it, standing on rock while his parents circled around, raising a proud of cackle. So यहाँ पे क्या है, जो उसका बड़ा भाई है वो एक फर्स्ट हियरिंग पकड़ता है। हियरिंग क्या होता है, एक मछली होता है, पिक्चर में आप देख सकते हो, ये हियरिंग फिश है, ठीक है। तो ये जो फिश है वो उसका जो बड़ा भाई है वो पकड़ता है और जो समुद्र है ना वहाँ पे रॉक पे वो खड़ा हो जाता है और उसके जो पेरेंट्स हैं उसके गोल गोल चक्कर लगाते हैं और उसका खूब तारीफ करते हैं, ठीक है। अब उसका बच्चा एक मछली पकड़ा है तो ये तो खुशी की बात है, तो उसके पेरेंट्स वो प्राउड फील करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो ये सब वो यंग सीगल बेचारा दूसरी तरफ से देख रहा है। आगे क्या है, and all the morning the whole family had walked around on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him to his with his cowardice. So सुबह सुबह की बात है कि जो उसका पूरा फैमिली होता है वो दूसरी तरफ से उसकी जो फैमिली है वो उसको चिढ़ा रहे हैं, उसको कायर बोल रहे हैं कि वो उड़ नहीं पाया, वो मछली भी नहीं पकड़ पा रहा, वो कुछ भी नहीं कर पा रहा। तो दूसरी तरफ से जो उसकी फैमिली है, उसके मेंबर्स है, वो उसको टाउंट कर रहे हैं, ठीक है। The sun was now ascending the sky, blazing on his ledge, the face that faced the south. He felt the heat because he had not eaten since the previous nightfall. So यहाँ पे क्या है, अब सूरज जो है वो धीरे धीरे स्काई की तरफ चढ़ रहा है और उसको गर्मी महसूस हो रहा है बिकॉज उसने लास्ट नाइट से कुछ भी नहीं खाया, क्योंकि उसके मम्मी पापा ने उसको कुछ भी नहीं दिया, उसको वहाँ पे भूखा छोड़ दिया गया ताकि वो उड़े, उड़ने को कोशिश करे, बट वो नहीं उड़ा। आगे देखो, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। He stepped slowly out to, out to the brink of ledge and standing on one leg with other leg hidden under his wing, he closed on one eye and then other and pretend to be falling asleep. So यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या करता है वो यंग सीगल, वो क्या करता है, लेज के किनारे पे वो जाता है और अपना एक पैर को वो हवा में, एक पैर को वो खड़ा हो जाता है और दूसरे पैर को वो अपने पंख के नीचे छुपा लेता है। और उसके बाद पहला अपना एक आंख बंद करता है, फिर दूसरे आंख बंद करता है और सोने का वहां पे एक्टिंग करता है, फॉलिंग एज स्लीप। तो बर्ड जो है वो एक पैर पे ही शायद सोते हैं, ठीक है। तो वो सोने का नाटक कर रहा था। उसके बाद क्या है, still they took no notice of him. He saw his two brother and his sister lying on plateau, dozing with their heads sunk into the rock, sunk into the necks. His father was preening the features on his white back. Only his mother was looking at him. So यहाँ पे वो क्या करता है, वो नाटक कर रहा है सोने का, बट वो देखता है कि कोई भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा है, सब अपने अपने काम में लगे पड़े हैं। उसका भाई अपना कुछ काम कर रहा है, उसकी बहन वहां पे कोई काम कर रही है, ठीक है, और उसके फादर भी, सिर्फ और सिर्फ उसकी माँ है जो उसकी तरफ देख रही है, ठीक है।
She was standing on little high hump on the plateau, her white breast thrust forward. Now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet and scraped each side of her beak on the rock. The sight of food maddened him. How he loved to tear food that way, scraping his beak now and again to whet it. तो यहाँ पे देखिए उसकी माँ क्या कर रही है वो बताया जा रहा है। तो उसकी माँ जो है दूसरी तरफ जो प्लेट्यू है वहाँ पे वो बैठी हुई है, ठीक है। वो क्या कर रही है, वहाँ पे एक मछली का टुकड़ा ली और उसको वहाँ पे चीड़ फाड़ कर रही है उसको अपना चोंच से, तो उसको और साथ ही में उसकी माँ जो है वो अपने बीक को वहाँ पे शार्पन कर रही थी। वेट का मतलब यहाँ पे शार्पन होता है, तो वो जो उसका बीक है उसको वो पत्थर में रगड़ के वहाँ पे वो शार्प कर रही थी, नुकीला बना रही थी, ठीक है। तभी तो वो मछली ये सबको खा पाएँगी इजली, ठीक है। तो देख के सीगल को दम और ज्यादा उसको तेज भूख लग रहा है, मछली देख के उसको और ज्यादा लालच आ रहा है, उसको बहुत ज्यादा मछली खाने का मन कर रहा है बिकॉज वो भूखा है तो उसको लालच आएगा ही। और उसकी माँ ये जानबूझकर ऐसे कर रहे थे उसको दिखाने के लिए। आगे देखो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी आने वाला है अब। Ga ga ga, he cried begging her to bring him some food. Ga call a, she screamed back derisively, but when but he kept calling plentively, and after a minute or so he uttered a joyful scream. His mother has picked up a piece of fish and was flying across to him with it. So यहाँ पे रो रो के बेचारा सीगल बोलता है खाने के लिए दे दो माँ, कुछ तो खाने के लिए दे दो। बैक में उसकी माँ जो है वो भी स्क्रीम करती है, वो अपने लैंग्वेज में बोलती है, ठीक है, उसका जवाब देती है अपने बच्चे का। बट फिर भी उधर से भी जो आपका सीगल है वो भी कॉल करते रहता है डिराइसिवली एंड प्लेंटिवली। उस समय बीतता है, उसके बाद वो क्या देखता है कि उसकी जो माँ है मछली का एक टुकड़ा अपने मुंह में लेकर उसकी तरफ चली आ रही है, तो वो तो खुश हो जाएगा देख के। टर्निंग पॉइंट तो स्टोरी में अब आता है। तो यहाँ पे आप पिक्चर पे देखो इसकी माँ जो है वो किस तरह से यहाँ पे आ रही है, एंड वो ये आपका यंग सीगल है, ठीक है, और ये इसके फैमिली मेंबर्स है सब। तो यहाँ पे स्टोरी में क्या है आगे वो आपको बताते हैं। He leaned out, eagerly tapping the rock with his feet, trying to get nearer to her as she flew across. But when she was just opposite to him, she halted, her wings motionless, the piece of fish in her beak almost within reach to his beak. So यहाँ पे क्या होता है कि उसकी माँ जो है कुछ मिनट के बाद उसकी तरफ दौड़ते हुए आती है, मछली का एक टुकड़ा अपने मुंह में लेकर उसकी तरफ आते ही रहती है। बट वो क्या देखता है कि जैसे ही उसकी माँ उसके सामने आ रही है, बेचारा वो अपना मुंह खोल के रखा है कि उसकी माँ आएगी उसके मुंह में मछली का टुकड़ा डाल देगी, बट उसके सामने जैसे ही उसकी माँ आती है वो वापस से वहां पे लौट जाती है, मतलब उसके मुंह में मछली का टुकड़ा आते आते रह जाता है। उसको कुछ समझ में नहीं आता है ये क्या हुआ अभी।
He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer, and then maddened by hunger, he dived at the fish with a loud scream. He fell outward and downward into space. तो वहां पर उसको कुछ समझ में नहीं आया, सरप्राइज हो गया एक, एक मोमेंट के लिए, ऐसा क्या हुआ, उसकी जो माँ है उसने ऐसा क्यों किया, पास तो आई बट खाना मुंह में नहीं दी और वापस चली गई। वो भूख से पागल हो गया, एक, एक दिन से, पूरा एक दिन से वो सीगल बेचारा कुछ खाया ही नहीं है। वो भूख से इतना ज़्यादा पागल हो गया कि वो मछली को देखकर डाइव कर देता है। डाइव तो कर देता है पर नीचे तो बहुत बड़ा समुद्र रहता है, तो बहुत विथ अ लाउड स्क्रीम, बहुत ही लाउड स्क्रीम के साथ वो नीचे स्पेस की तरफ गिरते जा रहा था। Then a monstrous terror seized him. His heart stood still. He couldn't, he could hear nothing, but it only lasted a minute. The next moment he felt his wing spread outwards. So क्या होता है, जैसे वो नीचे गिरने लगता है वो बहुत ज़्यादा डर लग, डर जाता है, उसको लगता है कि ये क्या हो रहा है, बस ये सब कितना देर के उसको कुछ समझ में नहीं आता ना कुछ सुनाई दे रहा होता है। तो ये सब सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के लिए उसके साथ होता है। आखिर है तो वो एक बर्ड ही ना, सिर्फ एक मिनट के उसके साथ होता है। नेक्स्ट ही मोमेंट उसको क्या पता चलता है, क्या महसूस हो रहा है कि जो उसके विंग्स है वो स्प्रेड है, मतलब उसके जो विंग्स है वो खुल रहे हैं बाहर की तरफ, उसके जो विंग है वो खुल रहे हैं, खुलेगा ये ऑफकोर्स वो बर्ड है। The next moment he felt his wings were spread outward, the wing rushed, the wind rushed against his breast feather, then under his stomach and against his wings. He could feel the tips of his wings cutting through the air. He was not falling head, headlong now. So यहाँ पे वो उसको कुछ समय बाद उसको ऐसा फील हो रहा है कि यार हम डूब नहीं रहे, हम नीचे गिर नहीं रहे हैं सर के बल, हम वहाँ पे आसमान में तैर रहे हैं। मतलब उसका जो विंग्स है वहाँ से हवा का फ्लो हो रहा है, हवा का फ्लो हो रहा है, that means उसके जो पंख है वो वहाँ पे फड़फड़ाएंगे ही, तो वो जब फड़फड़ाएगा तो वो नीचे नहीं डूबेगा, ठीक है। He was soaring gradually downward and outward. He was no longer afraid. He just felt a bit dizzy. Then he flapped his wings once and he soared upper, upwards. Ga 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 call a. His mother swooped past him. So उसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे वो क्या होता है, जैसे जैसे वो नीचे की ओर जा रहा है अब उसको डर नहीं लग रहा है। पहले तो जैसे ही लेस से नीचे गिरा उसको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, पर जैसे जैसे वो नीचे जा रहा है अब उसको डर नहीं लग रहा क्योंकि उसको पता चल गया कि उसके जो विंग्स है वो फड़फड़ा सकता है, उड़ सकता है, उसको समझ में आ गया, ठीक है। तो वो अपने भाषा में वहाँ पे गा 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 कर रहा है बहुत ही खुशी से, और उसका जवाब में उसकी माँ भी गा कोला बोल रही है, ठीक है।
बस वो सिर्फ थोड़ा समय के लिए डिजी फील किया था, थोड़ा समय के लिए वो अनकंफर्टेबल फील हुआ था, ठीक है, कुछ सेकंड के लिए, कुछ मिनट के लिए। He answered her with him with another scream. Then his father flew over him screaming. He saw his two brother and his sister flying about him, curveting and banking and soaring and diving. So यहाँ पे वो क्या देख रहा है कि जो उसके माँ है वो तो खुश हो रही है, उसका चक्कर लगा रही है, फादर है वो भी उसके चारों तरफ घूम रहे हैं गोल गोल, उसके जो भाई बहन है वो भी उसकी तरफ स्क्रीम कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बहुत अच्छे भाई वो भी सीख गया अब उड़ने के लिए, ठीक है, तैरने के लिए। अब आगे क्या है वो देखो। Then he completely forgot that he had not always been able to fly, commented him himself to dive and soar and curve shrilly shrilly. So यहाँ पे वो भूल जाता है कि पहले उसको उड़ना नहीं आता था, पहले वो डाइव नहीं कर सकता था, ये सब सब कुछ वो भूल जाता है। He was near the sea now, flying straight over it, facing straight out over the ocean. He saw a vast green sea beneath him, with little ridges moving over it, and he turned his beak sideways and cawed amusedly. So यहाँ पे क्या होता है, वो जैसे जैसे नीचे जा रहा है वो समुद्र के करीब जा रहा है, वो देख रहा है जो ग्रीन सा समुद्र था जिसपे वो डरता था, वहां पे पार हो, वहां पे उस समुद्र से वो डरता था कि कहीं वो डूब के उसमें मर ना जाए, अब वो उस पे खड़ा हो सकता है, तैर सकता है, ठीक है, तैरना मतलब उसके ऊपर वो खड़ा हो सकता है, ठीक है, अब वो उसके ऊपर से उड़ सकता है, ठीक है। Parents and his brother and sister had landed on green flooring ahead of him. तो उसके जो पेरेंट्स है, जो उसके ब्रदर सिस्टर है, वो उससे पहले वो जो ग्रीन फ्लोर है उस पर वो उतर चुके थे, लैंड कर चुके थे, मतलब वो जो समुद्र है उस पर उसके पेरेंट्स और उसके फैमिली जो उसके भाई बहन है वो पहले आ चुके थे, बाद में बेचारा सीगल का नंबर आया। They were beckoning him. Called shrilly, he dropped his legs to stand on the green sea. His legs sank into it. He screamed with fright and attempted to rise again, flapping his wing. So यहाँ पे क्या होता है कि उसके जो पैर होते हैं सीगल के, वो ग्रीन सी पे जो हरा समुद्र है उसको खड़ा करने का कोशिश करता है, लेकिन उसको क्या लगता है उसका जो पैर है वो उस पानी में धंसते जा रहा है, तो वो फिर से घबरा के वहां पे चिल्लाने लगता है और वहां पे उड़ने का वो कोशिश करता है, अपने पंख को वहां पे फड़फड़ाता है। But, but he tried and weak with hunger he couldn't rise. So but वो कोशिश करता है उड़ने का, बट वो बेचारा एक दिन से भूखा है ना, तो वो बहुत ज़्यादा थक जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है और वो वहां पे उड़ नहीं पाता है।
But by the strange exercise. So यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, स्ट्रेंज एक्सरसाइज। तो जो वो वहाँ पे कर रहा था, अपने पंख को फड़फड़ा रहा था ऊपर नीचे, जो भी वो कर रहा था वो उसका स्ट्रेंज एक्सरसाइज था। His, his feet sank into the green sea and his belly touched it and he sank no further. So वहाँ पे वो क्या होता है कि उसका जो पैर होता है वो ग्रीन सी में वहाँ पे तो वो सैंक हो जाता है, डूब जाता है, और उसके जो बेली है वो वहाँ पे टच करता है उस वाटर को, बट वो डूबता नहीं है, ठीक है, वो डूबता नहीं है। He was floating on it, वो उस पर तैरने लगता है, डूबता नहीं है। Around him his family was screaming, praising him and their beaks were offering him scrap of dog and fish. तो उसकी जो फैमिली है उसकी चारों तरफ उसको तारीफ कर रहे थे, उसको स्क्रीम कर रहे थे, बहुत अच्छी बात है, तुम उड़ना सीख गए हो, समुद्र में डूब भी नहीं रहे हो। उसका सब लोग तारीफ कर रहा था। पहले तो बेचारा सब लोग उसको कावर्ड बोल रहा था, बट अब सब लोग मिलकर उसका तारीफ कर रहा है। और वो बहुत ज़्यादा भूखा था तो उसको वहाँ पे डॉग एंड फिश के स्क्रैप दिए जा रहे थे, टुकड़े दिए जा रहे थे डॉग एंड फिश के, ठीक है। He had made his first flight. जब सीगल भी सीख गया तो उस पूरे फैमिली ने एक साथ मिलके अपना फर्स्ट फ्लाइट लिया, साथ में मिलके उड़ गए, ठीक है फ्रेंड्स। सो आई होप आपको स्टोरी बहुत अच्छा लगा होगा। मुझे तो ये स्टोरी बहुत अच्छा लगा, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी था। और आई होप कि आपको स्टोरी अच्छे से समझ में आ गया हो, बिकॉज स्टोरी उतना टफ नहीं था, बहुत ही अच्छा से एक सीगल का स्टोरी था। सो आई होप आपको पूरा क्लियर हो। और सो फ्रेंड्स, अगर आप सभी चाहते हो कि मैं इसका क्वेश्चन आंसर भी करवा दूं तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, ओके। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना, ठीक है। Thank you very much.